Dear traders, welcome back to your own channel target bullseye. आज हम जिस कंपनी की बात करने जा रहे हैं, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं आने वाले दिनों में, आज या फिर आने वाले दिनों में, आपको अच्छा खासा रिटर्न बना के देगा। और वहीं अगर इसके पिछले रिटर्न्स की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री इयर्स में ऑलमोस्ट 200% के आसपास का रिटर्न दिया अपने शेयर होल्डर्स को। टू ईयर में 117%, वन ईयर में 30%। वहीं अगर six month, one month, one week और वाई टी डी की बात करें, that means Y T D is January 21 से लेके अभी तक की बात करें तो अभी ये हमें डिस्काउंटेड प्राइस पे मिल रहा है। अब अगर इसके हम बाकी डिटेल्स के बारे में जान लें, अगर इसमें देखते हैं कि एनालिस्ट की क्या राय है, तो यहाँ आप देखेंगे जो 72% एनालिस्ट इसमें अभी बाइंग की रेटिंग हमें दे रहे हैं। सेल्स ग्रोथ परसेंटेज पे नज़र डालें अगर, तो आप देखेंगे कैसे इनके जो सेल्स ग्रोथ परसेंटेज है वो भी gradually year on year basis पे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, सेवन, सेवन परसेंट से इलेवन परसेंट, then twenty percent. तो इस पाँच साल से एक साल के बीच में आप देख सकते हैं कितना अच्छा बढ़ा है इनका सेल्स ग्रोथ परसेंटेज। वहीं अगर प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज की बात करें तो यहाँ आप देखेंगे कि पिछले पाँच साल में जो है वो ट्वेंटी परसेंट के आसपास हमें देखने को मिल रहा था। वहीं थ्री इयर्स में फिफ्टी वन परसेंट, बट आपको एक छोटा सा डिप यहाँ देखने को मिल रहा है वन ईयर में, वो है फोर्टी थ्री परसेंट के लगभग। अब अगर हम आर ओ ई की बात करें तो R O E always twenty percent is very good, but आप यहाँ देखेंगे कि पिछले पाँच साल में इलेवन परसेंट, थ्री ईयर्स में फोर्टीन परसेंट था, बट वहीं वन ईयर में आपको एक थोड़ा जंप देखने को मिला है जो कि नाइनटीन परसेंट, तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के लगभग आसपास ये पहुंच चुका है और आगे हो सकता है कि ये और बढ़ जाए। अब अगर आर ओ सी ई की बात करते हैं तो आर ओ सी ई भी यहाँ पे आपको नज़र आएंगे कि हर साल ये आपको ग्रेजुअली यहाँ पे भी बढ़ते हुए दिख रहे हैं, ट्वेल्व परसेंट से fifteen percent, almost sixteen percent and then फिर twenty one to, twenty two twenty one percent के आसपास आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कैसे इनके जो भी आर ओ सी ई है या फिर आर ओ ई है वो भी हमें बढ़ते हुए दिख रहे हैं। बस एक छोटा सा डिप हमें जो आर ओ ई में यहाँ पे देखने को मिला था इस एक साल में, सॉरी not यहाँ पे हमें प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज में थोड़ा सा डिप देखने को मिला था, बट आर ओ ई is अभी बहुत अच्छा है। आर ओ सी की बात करें वो भी बहुत अच्छा है। अब अगर डेट की बात करें तो ये company almost debt free category में आती है। अब अगर इस कंपनी के बैकग्राउंड के बारे में जाने कि कंपनी करती क्या है, जिन्हें नहीं पता है, बाकी आप लोगों को पता होगा जिन्होंने इसमें इन्वेस्ट किया है, तो ये कंपनी जो है ये फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो कि मैन्युफैक्चर करती है 350 फॉर्मुलेशन एंड 80 एपीआईज। अगर बात करें तो कंपनी मोर देन 60% से ज़्यादा ये पार्टनरशिप में है 120 कंट्रीज़ अक्रॉस दी 6 कॉन्टिनेंट्स। तो आप देख सकते हैं कंपनी भी अच्छी बड़ी, अच्छी खासी बड़ी है एंड काफ़ी पुरानी कंपनी भी है।
अब अगर इसके हम जो बैलेंस शीट है, जो फाइनेंस है, उस पर नज़र डालें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे चार साल की, फ्रॉम मार्च 2018 से लेके मार्च 21 तक। तो सेल्स में अगर हम देखें तो यहाँ आपको सारे नंबर करोड़ में दिखेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे साल दर साल जो इनके नंबर्स हैं वो हमें बढ़ते हुए दिख रहे हैं। 3258 करोड़ से लेके 5420 करोड़ तक का सफ़र आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी हमें हर साल देख बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो कि है 239 करोड़ का, देन 445 करोड़ का, 606 करोड़ एंड then 1140 करोड़ के आसपास। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से कंपनी जो है वो साल दर साल बेसिस पे अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है। अब अगर हम इसको परसेंटेज वाइज देखें कि सेल्स, जो सेल्स का इनका नंबर्स है उसको हम परसेंटेज वाइज देखें फ्रॉम मार्च ट्वेंटी से लेके फ्रॉम मार्च 2021 तक, तो आपको इन दोनों नंबर्स के बीच का जो डिफरेंस निकल के आ रहा है वो है 16% का जंप। तो इन्होंने जो अपने साल दर साल बेसिस पे पिछले साल से अच्छा परफॉर्म किया है 16% के आसपास अपने टोटल इनकम में। वहीं अगर नेट प्रॉफिट के नंबर्स पे नज़र डालते हैं तो वहीं आपको अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें तो यहाँ पे जो इनके परसेंटेज है जिसमें हमें जंप देखने को मिल रहा है वो है 88% के आसपास। तो आप देख सकते हैं परसेंटेज वाइज भी अगर हम नज़र डालते हैं तो हमें काफ़ी अच्छे परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं दोनों में, नेट प्रॉफिट हो या फिर हो टोटल इनकम। अब अगर इसके हम क्वार्टर बेसिस के नंबर्स पे नज़र डालते हैं तो यहाँ देखेंगे हम जो सेल्स है वो हमें सबसे पहले देखेंगे जून 20 से लेके मार्च 21 तक। तो हमें यहाँ पे एक आप कह सकते हैं कि फ्रॉम जून 20 से सितंबर 20 वाले नंबर्स में हमें एक थोड़ा डिप देखने को ज़रूर मिल रहा है। 1534 करोड़ से 1361 करोड़ तक का इनका जो है क्वार्टरली में चेंज हुआ था। एंड then फिर हमें बढ़ता हुआ नजर आया है इस दिसंबर 2020 में, बट उसके बाद फिर मार्च में हमें एक छोटा फिर से फॉल डाउन दिख रहा है जो कि ऑलमोस्ट 20% के आसपास का यहाँ पे हमें डिप देखने को मिल रहा है on quarter on quarter basis पे। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट में भी हमें अगर जून 20 से देखें तो 446 करोड़ का था, देन यहाँ हमें गिरता हुआ नजर आया है जो है 267 करोड़, देन 265 करोड़ और अगेन मार्च अगर बात करें मार्च 21 की तो हमें और घटते हुए नजर आए हैं जो कि है 161 करोड़। तो इनके जो नेट प्रॉफिट में जो चेंजेस आए हैं ये दिसंबर 20 एंड मार्च 21 के इन बिटवीन, तो वो हम परसेंटेज वाइज अगर देखें तो 39% का हमें डिप देखने को मिल रहा है। तो कंपनी ने ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अच्छा परफॉर्म किया है, total income and net profit अच्छे रहे हैं, बट वहीं अगर हम क्वार्टरली बेसिस पे देख रहे हैं तो 20% हमें जो है वो डिप देखने को मिल रहा है इनके टोटल इनकम में। और अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट में भी हमें डिक्लाइन देखने को मिल रहा है थर्टी नाइन परसेंट के आसपास। अब अगर इसके हम शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे नज़र डालें तो आप देखेंगे जून 2020 से लेके मार्च ट्वेंटी वन तक की हम बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम प्रमोटर्स की बात करें तो प्रमोटर्स ने जो अपनी होल्डिंग है वो यहाँ पे कंसिस्टेंट रखा है, देन यहाँ पे हमें बढ़ता हुआ दिखा और ये फिर दो क्वार्टर में हमें कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हुए दिख रहे हैं। तो प्रमोटर्स के पास ऑलमोस्ट आप देख सकते हैं फोर्टी सिक्स परसेंट के आसपास हमें होल्डिंग्स देखने को मिल रही है। वहीं अगर एफआईआई की बात करें तो एफआईआई ने अपने होल्डिंग्स को है ये तीन क्वार्टर में थोड़े थोड़े करके बढ़ाए हैं, बट इस मार्च 21 में थोड़ा सा इन्होंने कट शॉर्ट ज़रूर किया है। वहीं अगर इसकी बात करें हम डीआईआई की, तो डीआईआई ने अपने होल्डिंग्स जो है वो बढ़ाए थे जून 20 से लेके सितंबर 20 में, बट वापस से इन्होंने थोड़ा सा कम किया है दिसंबर में और फिर थोड़ा सा माइनर सा चेंज किया है मार्च 21 में। तो यहाँ पे जो आपको होल्डिंग्स देखने को मिल रहे हैं ये थोड़े से फ्लक्चुएट होते हुए दिख रहे हैं। गवर्नमेंट के पास बहुत ज़्यादा होल्डिंग्स तो है नहीं, बट फिर भी जो है वो हमें एक थोड़ा बढ़ता हुआ दिखा है। एंड then फिर इन्होंने भी काफ़ी अच्छे तरीके से कंसिस्टेंसी मेंटेन की है। अब वहीं अगर पब्लिक की बात करें तो पब्लिक ने भी अपने जो होल्डिंग्स हैं उनको थोड़ा कट शॉर्ट किया है पहले, उसके बाद फिर से बढ़ाया है थोड़ा सा 21 में। ये तो हमने देख लिया शेयर होल्डिंग पैटर्न। अब अगर बात करें कि कौन-कौन से ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जो कि इसमें इन्वेस्टेड है, तो यहाँ पे आप क्लियरली ये लिस्ट आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे आईसीआईसीआई के सिक्स परसेंट के आसपास की होल्डिंग्स हैं, मिरई है, डीएसपी है, डीएसपी स्मॉल कैप है, DSP mid mid direct plan growth है, L N T mid cap fund direct growth है, L N T focused equity fund direct growth है। तो इनके आपको परसेंटेज भी अच्छे खासे आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इतने सारे जो म्यूचुअल फंड्स हैं ये सारे ही इसमें इन्वेस्टेड हैं। अब अगर कंपनी के प्लेज की बात करें तो कंपनी के ऊपर अभी तक किसी भी तरह का कोई प्लेज हमें देखने को नहीं मिल रहा है। अब इसके एक बार हम वैल्यूएशन पे भी नज़र डालते हैं। वैल्यूएशन में आप ईपीएस देखेंगे 88 परसेंट, 88 के आसपास आपको दिख रहा है, जो कि बहुत अच्छा नज़र आ रहा है हमें। इंडस्ट्री पी की बात करें तो 40 है और जो स्टॉक पी है वो 23 है। तो ये शेयर अभी आपको अंडर वैल्यूड प्राइस पे मिल रहा है। अगर डिलीवरेबल्स की के ऊपर नज़र डालते हैं, 56% इसकी डिलीवरी हुई थी फ्राइडे को, तो इसको अपने डीमैट अकाउंट में इतने सारे परसेंटेज, इतने परसेंटेज के लोग इसको अपने डीमैट अकाउंट में लेके जा चुके हैं। अब अगर इस शेयर के हम चार्ट पे नज़र डालें, जहाँ पे वन वीक के टाइम फ्रेम पे हम बात करेंगे, तो अभी ये जो शेयर है ये अभी अपने जो प्राइस पे खड़ा है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे 2027 के आसपास ये आपको सस्टेन करता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। अब अगर हम बात करें तो अगर इससे पहले हम बात करें कि शेयर मार्च में कहाँ पे था, जहाँ से हमें एक अच्छा इसने प्रॉफिट बना के दिया, तो मार्च में अगर हम बात करते हैं तो मार्च में भी ये काफ़ी ज़्यादा नीचे नहीं आया था, अपने जो, अ, ट्वेंटी वीक ई एम ए उसको भी ब्रेक नहीं किया था, बट हाँ उसको टच ज़रूर किया था। तो हम जब लो की बात करें तो ये टू थाउजेंड के आसपास का, अ, सॉरी टू थाउजेंड नहीं, अ, ट्वेल्व हंड्रेड फोर्टी के आसपास का इसने लो लगाया था। उसके बाद अगर हम बात करें कि ये शेयर ऊपर कहाँ तक गया था, तो ये शेयर गया था टू थाउजेंड फोर हंड्रेड सिक्सटी के आसपास, ये अपना एक इसने हाई लगाया था नवंबर में। बट उसके बाद से हमें थोड़ा इसमें प्रॉफिट बुक होता हुआ दिखा है एंड then फिर ये अपने जो, अ, आप कह सकते हैं कि, अ, फ-, अ, फिफ्टी वीक ई एम ए के ऊपर ये सस्टेन करता हुआ दिखा है एंड वहाँ से वापस इसमें एक अप ट्रेंड थोड़ा सा देखने को मिला। बाकी वैसे ही ये शेयर बहुत अच्छा फिर बहुत खासा ऊपर गया नहीं है, अपने अभी प्रीवियस जो ये प्रीवियस हाई था वहाँ तक भी गया नहीं है। अब अगर बात करें इस वीक की, तो इस वीक में हमें ये नीचे काफ़ी आता हुआ दिखा है, काफ़ी ज़्यादा नीचे आया है। अब वही एम ए सी डी के ऊपर नज़र डालें तो इसके बेसिस पे हमें और नीचे आता हुआ ये दिख सकता है आने वाले दिनों में। तो इसके हम लेवल्स के एंड इसके जो सपोर्ट्स निकल के आएंगे उसके ऊपर भी बात करेंगे, बट छोटे टाइम फ्रेम में। तो छोटे टाइम फ्रेम पे अगर हम नज़र डालते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे अब इसमें जो फ्राइडे के दिन जो भी कारोबार हुआ है तो उस दिन ये शेयर गैप डाउन इसमें हुआ था। एंड अगर बात करें कि ये नीचे तक कहाँ तक गया था तो ये टू थाउजेंड के आसपास इसने अपना जो है लो टच किया था। और ऊपर की अगर हम बात करते हैं तो ट्वेंटी टू हंड्रेड मतलब ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के आसपास तक ये गया था उस टाइम पे। तो अब देखते हैं क्योंकि ये गैप, गैप डाउन इसमें ओपनिंग हुई थी। बाकी अगर एम ए सी डी की बात करें तो ये भी हमें अभी नीचे की तरफ क्रॉसओवर दे रहा है। ये शेयर हो सकता है ये और भी नीचे आएगा, बट ये है इसमें गैप, गैप डाउन हुआ है तो गैप अप होके जो भी इसकी जो, अ, गैप डाउन हुआ है वो एक बार फिल ज़रूर होगा। तो जब वो फिल होगा तो वहाँ पे हमें मौका मिलेगा कि हम अपने जो भी है यहाँ पे एक अच्छा प्रॉफिट बना के हम निकले। तो अगर किसी ने अभी यहाँ पे सोचा है कि इस प्राइस पे भी खरीदे तो ये प्राइस भी आपके लिए सही है। आप चाहे तो यहाँ पे भी आप थोड़ा सा, ये नहीं कि पूरी आपके पास जो जितनी भी कैपिटल है वो आप इन्वेस्ट कर दे इसके ऊपर, नहीं, आप थोड़ा-थोड़ा करके इसके ऊपर एक्यूमुलेशन स्टार्ट कर सकते हैं। तो पहले आप थोड़े से क्वांटिटी में चाहे तो आप इस लेवल पे आप खरीद सकते हैं। उसके बाद अगर ये शेयर और नीचे जाता है, अगर टू ज़ीरो टू सेवन को ब्रेक करता है ये और नीचे अगर आपको, अ, जाता हुआ ये दिखता है तो आपको मिलेगा ये एटीन हंड्रेड एटी फाइव के आसपास। उसके बाद वहाँ पे आप थोड़ा सा एक्यूमुलेट करें। अगर आपको लगता है कि ये और नीचे आता हुआ हमें दिखता है उस टाइम पे, तो आपको ये एटीन हंड्रेड के लेवल पे आपको आता हुआ ये दिख सकता है। तो उसके लिए आप रेडी रहें कि आपको और नीचे अगर मिलता है तो आप बेहतर होगा कि आप और नीचे थोड़ा सा और एक्यूमुलेट करें। बाकी अगर हम बात करें यहाँ से भी अगर ये रिवर्स बैक होता है, that means ये जो गैप डाउन हुआ था यहाँ से भी अगर रिवर्स होता है तो ये अपने वापस से जो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के आसपास तक गया था वहाँ तक तो ये जाएगा और यहाँ से भी आपको एक थोड़ा अच्छा प्रॉफिट ये बना के देगा। बट अगर बात करें कि अब उसके ऊपर के लेवल की, तो उसके ऊपर के जो लेवल्स निकल के आ रहे हैं वो है 2340, उसके बाद ये आपको आने वाले दिनों में 2480 भी दिख सकता है। तो आप इन सब के लिए रेडी रहें कि अगर ऊपर की तरफ जाता है तो ये कहाँ तक जाएगा एंड आपको कितना प्रॉफिट बना के ये देगा। तो I think आज के वीडियो में हमने बहुत कुछ डिस्कस किया है। बाकी अगर आपको कुछ चीज़ें नहीं समझ आई या फिर कुछ कन्फ्यूजन है, आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कमेंट करके। अदरवाइज़ आप वीडियो को अगर आखिरी में आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर करना ना भूलें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया। बाकी अगर आपके पास Demat अकाउंट नहीं है तो आपको उसका सारा लिंक और जो सारा प्रोसेस एंड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फिर हम आपसे मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.